तो मोदी जी की जो है अभी मंगल की दशा शुरू हो गई है, मंगल की महादशा। मंगल जो है उनके लग्न में है और स्वराशि के ही अपनी ही राशि के बैठे हैं, which will make him more strong. वो जो है उनको बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ देंगे। नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं एस्ट्रोलॉजर और वास्तु कंसल्टेंट रिधि बहल। दिसंबर के महीने में काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लैनेटरी चेंजेस हुए हैं। क्या होगा इम्पैक्ट इनका हम पे, हमारी सोसाइटी पे, इनफैक्ट पूरी ह्यूमन रेस पे, आज हम यही डिस्कस करेंगे। 21 दिसंबर को बहुत ही इम्पॉर्टेंट प्लैनेटरी मूवमेंट हुआ। वो ये था कि गुरु और शनि दोनों के दोनों एक ही नक्षत्र में, एक ही राशि में उनका जो है डिग्री conjunction हुआ, एक ही डिग्री पे दोनों थे। देखिए, बृहत संहिता जो कि वराहमिहिर ने लिखी है, उन्होंने उसमें बड़े क्लियरली मेंशन किया है कि जब जब गुरु और शनि एक साथ एक राशि में होंगे तो सिविल वॉर जैसी सिचुएशन होगी। ये देखा भी गया है पहले कि जब जब ये conjunction हुआ है, गुरु और शनि का हुआ है, तब तब जो है काफ़ी इम्पॉर्टेंट चेंजेस हुए हैं, इनफैक्ट ट्रांसफॉर्मेशंस हुए हैं। तो ये जो समय है, ये जो प्लैनेटरी conjunction हुआ है, ये इंडिकेट कर रहा है ट्रांसफॉर्मेशन को। आप देखिए, इस conjunction में शनि जो है वो अपनी ही राशि के हैं, गुरु जो है वो नीच के हैं। 14 दिसंबर को सूर्य ग्रहण पड़ा था। जो ये ग्रहण पड़ा था ये भी जो है स्कॉर्पियो वृश्चिक राशि में पड़ा था। वृश्चिक राशि में जो है वो ट्रांसफॉर्मेशन की राशि है। तो देखिए, जब भी कोई बदलाव आता है, जब भी कोई ट्रांसफॉर्मेशन आता है, तो उससे पहले जो है उथल पुथल होती है। ऐसा ही कुछ जो है हमें अभी और आगे आने वाले महीनों में देखने को मिलेगा। जनवरी के महीने में राहु जो है वो रोहिणी नक्षत्र में आएंगे। रोहिणी नक्षत्र जो है india की कुंडली में जो है india के हिसाब से बड़ा ही सेंसिटिव पॉइंट है। जनवरी से लेके मार्च तक जो है काफ़ी कुछ देश में जो है देखने को हमें मिलेगा। उसके लिए मैं आप जल्दी ही एक सेपरेट वीडियो बना के आपके साथ शेयर करूंगी कि क्या प्लैनेटरी चेंजेस होंगे और उनका क्या इम्पैक्ट होगा। बात हम अभी की करते हैं जो ये जो ये कॉम्बिनेशन अभी जो बन रहा है। देखिए, उसके साथ साथ जब जिस दिन ये conjunction था गुरु और शनि का, उस दिन जो है चंद्रमा जो है वो पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में मीन राशि में थे।
मीन राशि जो है वो जल तत्व की राशि है। पूर्व भाद्रपद नक्षत्र भी जो है शुक्र का है, जो कि जल तत्व की राशि है। So this is indicating some kind of water calamity, जल से रिलेटेड क्लैमिटी, यानी कि बहुत ज़्यादा बारिश हो सकती है या वाटर साइक्लोन आ सकते हैं, क्योंकि जो गुरु और शनि का conjunction है वो पृथ्वी तत्व राशि पे बन रहा है। So it is also indicating earthquakes. देखिए, जब हम एनालाइज करते हैं तो हम पक्ष बल की भी कुंडली लेते हैं। जो जब नया संवत शुरू होता है तो जो चैत्र प्रतिपदा की कुंडली है उसको भी एनालाइज किया जाता है। मैं वो सारी डिटेल्स में अभी नहीं जा रही हूँ, मैं अभी आ, क्योंकि आप में से बहुत से लोगों ने कहा है कि बहुत टेक्निकल हो जाता है वीडियो, तो मैं जो हूँ अभी आ, सिर्फ अभी का जो conjunction है और उससे क्या रिजल्ट्स हैं उन्हीं के बारे में आपसे अभी डिस्कस कर रही हूँ। तो ये चीज़ें जो हैं, जैसे मैंने कहा अर्थक्वेक्स और वाटर रिलेटेड जो है साइक्लोन या वाटर रिलेटेड क्लैमिटीज़, फ्लड्स या बहुत ज़्यादा बारिश, ये जो है हमें देखने को मिल सकती है। जो ये conjunction है गुरु और शनि का, ये जो है भारत के नाइन्थ हाउस में बन रहा है। नाइन्थ हाउस से जो है ये तीसरे घर को देख रहे हैं। तीसरा घर जैसे मैंने आपको पहले वीडियोस में बताया है वो रिप्रेजेंट करता है नेबर्स को। तो नेबर्स से रिलेटेड यानी कि बॉर्डर पे जो है आप आने वाले महीनों में हलचल जो है ज़रूर से देख सकते हैं। जो एक्लिप्स पड़ा प्लस जो ये जो conjunction हो रहा है और जो अभी इतना एकदम एक डिग्री पे था, इसका इम्पैक्ट नेबर्स का, नेबर्स पे, हमारे जो नेबर्स हैं और जो बॉर्डर है उस पे देखने को ज़रूर से मिलेगा। क्लासिक्स में एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, वो ये है कि जो देश का राजा होता है, जो देश का रूलर होता है, उसकी दशा का भी जो है इम्पैक्ट देश पे हमें जो है देखने को मिलता है। ऑब्वियसली क्योंकि उसका इम्पैक्ट जो राजा है उस पे होगा और उसके डिसीजंस पे होगा, तो उसका जिसका डायरेक्ट इम्पैक्ट जो है देश में रहने वाले लोगों पे होगा। तो मोदी जी की जो है अभी मंगल की दशा शुरू हो गई है, मंगल की महादशा। मंगल जो है उनके लग्न में है और स्वराशि के ही अपनी ही राशि के बैठे हैं, which will make him more strong. वो जो है उनको बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ देंगे। तो देखिए, जो भी ये ट्रांसफॉर्मेशन होगा, जो भी ये उथल पुथल होगा, जो भी ये चेंज का पीरियड होगा, इसमें से जो है with Modi ji guidance will be able to sail through in a comfortable way. अभी जो है भारत की दशा भी अगर हम देखें तो वो कोई बहुत फेवरेबल इस समय नहीं है। दशा तो अच्छी है, पर जो अंतरदशा है अभी जो है चंद्रमा में शनि की अंतरदशा है। शनि देखिए तीसरे घर से एक संबंध बना रहे हैं नवे में बैठ के, तो बॉर्डर रिलेटेड इश्यूज तो होंगे ही होंगे। उसके अलावा economic wise, economy wise, stock market related भी जो है सिचुएशन बहुत अच्छी नहीं है।
मई 2021 में भारत की शनि में बुध की दशा आ जाएगी। जब ये दशा परिवर्तन होगा, जब बुध की दशा आएगी तो वो देश की इंटरनल सिचुएशन प्लस जो इकोनॉमी है, जो इकोनॉमिक कंडीशंस है, जो स्टॉक मार्केट है स्पेशली, उसके लिए जो है बहुत अच्छा होगा। तब आप जो है इकोनॉमिक स्टेबिलिटी भी देखेंगे। साथ साथ गुरु भी जो है जैसे ही अपनी नीच की राशि को पार करके कुंभ राशि में जाएंगे तो वो समय भी जो है देश की इकोनॉमी के लिए बहुत अच्छा होगा। तो देखिए, जिस तरह से जो है प्लैनेट्स डिफ़िकल्ट सिचुएशन क्रिएट करते हैं, उसी तरह से जब प्लैनेट्स का मूवमेंट होता है तो सिचुएशंस पॉजिटिव भी होती है। सो सर्टनली फ्रेंड्स, ये ट्रांसफॉर्मेशन का पीरियड है, चेंज का पीरियड है। यही नहीं बल्कि जो आगे आने वाला पूरा डिकेड है, वो पूरा डिकेड भी जो है उसमें काफ़ी सारे जो है ट्रांसफॉर्मेशन आप देखने को देखेंगे, आप एक्सपीरियंस करेंगे। So this is a period of transformation. पर ये कहना कि जी बुरा ही समय है और बहुत ही बुरा समय, ऐसा नहीं है। सर्टनली अनकंफर्टेबल समय है, जैसा मैंने कहा उथल पुथल का समय है, पर हम जो है इससे जल्दी ही सेल थ्रू करेंगे, इस समय से जल्दी ही निकलेंगे। और जो आगे आने वाला टाइम है वो देश के लिए इंटरनली भी और देश की इकोनॉमी के लिए भी जो है बहुत ही अच्छा समय है। सो, uh, मैं वेट करूंगी आपके फीडबैक का, मुझे अपने फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। Thank you.